Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का lecture number third, chapter number two A, जिसके अंदर हम लोग cardiovascular system यानी कि हार्ट से रिलेटेड बीमारियों के बारे में समझने की कोशिश कर रहे हैं। hyperlipidemia, यहां पे क्या हो गया, हाइपर मतलब कोई चीज ज्यादा और लिपिड मतलब, लिपिड का मतलब एक ही होता है, दैट इज फैट। लिपिड का मतलब फैट, ठीक है। आ, फैट का बॉडी में बढ़ जाना, और फैट बॉडी में किस रूप में रहता है? फैट बॉडी में सबसे ज्यादा किस रूप में रहता है? कोलेस्ट्रॉल के रूप में। किसके रूप में रहता है? कोलेस्ट्रॉल, है ना। कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, या फिर कभी ट्रीटमेंट के लिए गए हो गए अगर, तो डॉक्टर कराता है लिपिड प्रोफाइल। कभी देखना जिन लोगों को फैट की दिक्कत रहती है या कोलेस्ट्रॉल की दिक्कत रहती है, तो डॉक्टर उनको करने के लिए क्या कहता है, उनका लिपिड प्रोफाइल टेस्ट होता है। क्या टेस्ट होता है? लिपिड प्रोफाइल। क्योंकि हमारी बॉडी में जो फैट है, हम लोग फैट बोल देते हैं, तो वो किस रूप में है? लिपिड के रूप में है। किस रूप में है? लिपिड। तो समझ लो थोड़ा सा लिपिड्स क्या होते हैं, क्योंकि बार बार ये टर्म्स आने वाले हैं लिपिड, ठीक है। hyperlipidemia, तो लिपिड को समझना थोड़ा जरूरी है कि लिपिड क्या होता है। और फिर एक टर्म कुछ आने वाले हैं इसके अंदर एक दो, जो कि बार बार इसके अंदर इस्तेमाल होंगे। तो आओ देखें लिपिड क्या है। क्लास ऑफ न्यूट्रिएंट्स, अच्छा न्यूट्रिएंट्स है, न्यूट्रिएंट है मतलब ये हमको ताकत देता है, हमारे लिए जरूरी है। तो फिर ये नुकसानदायक क्यों है? कोई भी चीज ज्यादा होगी तो नुकसान करेगी, कम होगी तो भी नुकसान करेगी, है ना। खाना भूख लगी है चार रोटियों की और वो तुमने खाई, तुमने कहा नहीं भूख लगी है खाना स्वादिष्ट है हम छह खाएंगे, उल्टी कर दोगे बाद में, होता है ऐसा। तो किसी भी चीज की अति खराब है और कम होना भी खराब है, लिमिट में होना चाहिए। तो ये एक न्यूट्रिएंट है, जरूरी है हमारे लिए, चाहिए, ठीक है। डैट इंक्लूड, अच्छा इसके अंदर कौन कौन सी चीजें काउंट की जाती हैं ध्यान रखना, ट्राइग्लिसराइड्स जिसके अंदर फैट्स एंड ऑयल आते हैं, फॉस्फोलिपिड्स, फॉस्फोलिपिड ध्यान है ना, ठीक है, फॉस्फोलिपिड अभी ध्यान आ जाए आ, है, अगर नहीं है तो बता दूं मैं, जिससे सेल मेम्ब्रेन बनी होती है, किसकी क्या बना होता है? Cell membrane. तो देखो सेल मेम्ब्रेन के बनने के लिए फॉस्फोलिपिड बहुत जरूरी है, ठीक है ना। अभी हम लोग जो वाला चैप्टर पढ़ेंगे सेल वाला, उसमें और अच्छे से क्लियर होगा ये। एंड स्टीरॉल्स, स्टीरॉल्स के अंदर ही आता है अपना क्या, कोलेस्टेरॉल, ठीक है ना। तो लिपिड तीन रूप में हमारी बॉडी में पाया जाएगा। कौन कौन सा है? ट्राइग्लिसराइड, फॉस्फोलिपिड और स्टीरॉल्स। तो फॉस्फोलिपिड से कोई दिक्कत नहीं है, ट्राइग्लिसराइड से दिक्कत है, कोलेस्ट्रॉल से दिक्कत है अगर बढ़ जाए तो। क्लियर है? तो देखो यहां पे मेंशन किया हुआ है triglyceride made up of three fatty acid. अब ये फैटी एसिड क्या होता है उसके बारे में थोड़ा जिक्र कर लेंगे। एंड ग्लिसरॉल, ये ग्लिसरॉल और फैटी एसिड से मिलकर बना होता है, इसलिए ट्राइग्लिसराइड, फैट्स और ऑयल, जितना भी घी, डालडा, तेल वगैरह जो भी कुछ है वो इसके अंदर आ जाएगा। Phospholipid made up of two fatty acid and phosphate bound to glycerol, phosphate और फैटी एसिड से मिलकर बना होता है ये। इमल्सीफायर होते हैं, मेकअप सेल मेम्ब्रेन, हमारी सेल के लिए बहुत जरूरी है, इसलिए हमारा लीवर लगातार क्या करता रहता है। अच्छा ये बनते किससे? कोलेस्ट्रॉल ग्रुप में बनता है, जो कि हमारे सेल मेम्ब्रेन की फ्लूइडिटी के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। छोड़ देते हैं अभी इसको, बहुत डीप टर्म हो जाएंगे।
बाद में समझेंगे। स्टीरॉल्स हाइड्रोकार्बन रिंग स्ट्रक्चर होते हैं ये। इसके अंदर मेनली क्या आ गया, कोलेस्ट्रॉल आ गया, बाइल एसिड आ गया, सम हार्मोन्स और विटामिन डी। तो देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट है ये। अब इनमें देखो क्या हो रहा है, ट्राइग्लिसराइड्स क्या होता है थोड़ा समझ लेते हैं। समझने के पर्पज से जब समझ में आएगा तो आगे जब हम लोग लेक्चर करेंगे ना तो हम फटाफट बोलते हुए चलेंगे, अच्छा ये ट्राइग्लिसराइड, ये लाइपोप्रोटीन, ये फैट, ये, तो सारे टर्म्स क्लियर होंगे दिमाग में, तो उसकी पिक्चर फटाफट दिमाग में चलती चलेगी। तो देखो क्या बोल रहा है, ट्राई तीन और ग्लिसराइड, यानी तीन ग्लिसरॉल जो होता है, ठीक है। अब समझते हैं, it is composed of three fatty acid. Fatty acid क्या होते हैं, ये देखो ये होते हैं फैटी एसिड, ठीक है। आ, एक होता है सैचुरेटेड फैटी एसिड, एक होता है मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड और एक होता है poly unsaturated, sorry poly unsaturated fatty acid, है ना। म्यूफा पूफा, है ना, म्यूफा और पूफा, फूफा, ठीक है। They are good, they are good for health, ये अपनी हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। सैचुरेटेड फैटी एसिड ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, ठीक है। तो MUFA mono unsaturated fatty acid, poly unsaturated fatty acid, saturated fatty acid, ये अनसैचुरेटेड। अनसैचुरेशन का मतलब क्या है? अच्छा, सैचुरेशन का मतलब क्या होता है, जहां कहीं पे भी डबल बॉन्ड दिखाई नहीं देगा, जहां डबल बॉन्ड आ जाए, एक आ जाएगा तो मोनो, कई सारे होंगे तो पॉली, ठीक है ना। Unsaturated fatty acid. Fatty acid की निशानी क्या है? फैट, फैटी एसिड, फैट क्या निशानी है? इसके एक तरफ क्या लगा होता है, ये देखो, एक तरफ सी ओ ओ एच ग्रुप लगा होता है, ठीक है, और लास्ट में सी एच थ्री ग्रुप लगा होगा, बीच में लंबी सी चेन होती है, ठीक है। यही है फैट की निशानी है, फैट का स्ट्रक्चर वाइज बात करें तो। फैटी एसिड समझ में आ गया, तीन फैटी एसिड मतलब तीन जुड़े होंगे। अब समझो जरा बात को, क्या कह रहा है ये, ठीक है। तो क्या कह रहा है, it compose of three fatty acid, ऐसे तीन फैटी एसिड होते हैं attach to a glycerol. Glycerol क्या होता है आओ समझ ले, ठीक है। तो ये देखो ग्लिसरॉल हमारे पास कुछ ये है, ग्लिसरॉल एक दो और तीन, एक दो और तीन, तीन कार्बन होते हैं और तीनों पे क्या लगे होते हैं, OH लगे होते हैं। तीनों पे क्या लगे होते हैं, OH। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्लिसरॉल। फिर यहीं से वर्ड बन जाएगा ग्लिसराइड। ये इसलिए बता रहा हूं बच्चों कि जब ये नाम आएंगे ना अभी बार बार आगे तो दिमाग में सेट रहेगा। अब यहीं से OH हट जाएगा, इसका H हट जाएगा, इसका H हट जाएगा, ठीक है ना। और इसका क्या था ये ना COOH, यहां से H हटके यहां से ये OH, ये वाला OH ठीक है, जो ये COH वाला, ये मिलके वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है और ये इससे जुड़ जाएगा। ये बन गया मेरे पास क्या, ठीक है, ग्लिसराइड बन गया हमारे पास ये। तो ग्लिसराइड देखो एक दो और तीन, तो ग्लिसराइड्स क्या होते हैं? It count three fatty acid attach to a glycerol. तीन फैटी एसिड, एक दो तीन, तीन fatty acid attach to glycerol. खत्म कहानी, बात समझ में आ गई, क्लियर है? आगे आते हैं। अब ये सब क्लियर होगा। Fatty acid is a chain, fatty acid एक चेन होती है जो कार्बन और हाइड्रोजन की बनी हुई होती है, ठीक है। Attach that as an acid, एक तरफ एसिड होता है और एक तरफ मिथाइल ग्रुप CH3 होता है एट अदर एंड, एक तरफ CH3 एक तरफ COH group. Simple, glyceride clear है ना। ट्राइग्लिसराइड क्लियर क्या होते हैं, क्योंकि ये टर्म बार बार आने वाला है, ट्राइग्लिसराइड ट्राइग्लिसराइड ट्राइग्लिसराइड्स, तो ये अच्छे से क्लियर होना चाहिए। आगे आते हैं, ठीक है। तो ग्लिसरॉल समझ में आ गया। अब क्या कह रहा है, triglycerides are fats are lipid that are solid at room temperature. जो फैट सॉलिड होता है जैसे डालडा और घी, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऐसे ग्लिसराइड्स को फैट कहा जाता है। जो तेल के रूप में लेते हैं, सरसों का तेल है, ठीक है ना, जो ऑयल के रूप में रहेगा रूम टेम्परेचर पर, यानी कि लिक्विड रहेंगे, ऐसे को हम लोग क्या कहते हैं, ऑयल। ऐसे ट्राइग्लिसराइड जो सॉलिड हैं उनको फैट का, ओ, फैट कहा गया है। ऐसे ट्राइग्लिसराइड जो लिक्विड हैं उनको ऑयल कह दिया गया है। सॉलिड वालों को फैट, लिक्विड वालों को ऑयल कह दिया गया है। Triglycerides are 95% of dietary fats, ठीक है। जो ट्राइग्लिसराइड होता है ना डाइटरी फैट्स में, जो डाइटरी फैट खाते हैं हम लोग, यानी कि हम लोग कोई फैट खा लें, अगर घी खा लिया हमने, तो जितना भी घी खाएंगे, मान लो 100 ग्राम खाया, 50 ग्राम खाया, तो उसमें 95% ट्राइग्लिसराइड्स होने वाले हैं, ठीक है। रोल्स ऑफ ट्राइग्लिसराइड क्या जरूरी है, वाकई में जरूरी है, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। एनर्जी रिजर्व when store, जब बॉडी में चले जाते हैं तो एनर्जी देने का काम करते हैं। इंसुलेशन और शॉक प्रोटेक्शन, जैसे हमारी बॉडी में फैट के रूप में जगह जगह पे, जैसे हम कहीं गिरते हैं या पड़ते हैं, तो ये एक तरह से गद्दी का काम करते हैं, तो झटका नहीं लगता है, नहीं लगता है हमारे बॉडी ऑर्गन को। Use car, carbohydrate and protein efficiently, ठीक है ना, कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन को एफिशिएंटली यूज करते हैं ये, ठीक है। तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, तो हमको समझना था मेनली क्या रोल से हमें मतलब नहीं, हमें समझना है कि हमारे लिए जरूरी तो है, ठीक है। दिक्कत कब देगा वो बात करेंगे। तो ट्राइग्लिसराइड बच्चों क्लियर। Now sterols, sterol के टाइप की बात कर लें तो जो स्टीरॉल एनिमल में पाया जाता है उसको हम कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, जो फंगल में पाया जाएगा एर्गोस्टेरॉल कहते हैं, जो प्लांट में पाया जाएगा वो स्टिग्मा स्टेरॉल कहते हैं। तो ये दोनों तो अपने मतलब के नहीं है, अपने मतलब का एनिमल है। देखो एक दो तीन चार, चार रिंग है, ठीक है, चार रिंग का बना हुआ होता है ये। और कोलेस्ट्रॉल को हम लोग वहां पर भी देखेंगे, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में भी आएगा ये, ठीक है। तो कह रहा है found in plant and animal, दोनों के खाने में पाया जाता है। Cholesterol is found in animal food only. तो स्टीरॉल है, स्टीरॉल जो है जो स्टीरॉल है ये प्लांट, एनिमल और फंगल तीनों पाया जाता है, लेकिन जो कोलेस्ट्रॉल है, स्टीरॉल का एक टाइप है जो वो केवल एनिमल फूड में खाया जाता है। इसीलिए यही वजह है जिन लोगों को हार्ट प्रॉब्लम होता है, मोटापा होता है, उनको मीट, एग, फिश, पोल्ट्री या डेयरी प्रोडक्ट यानी कि पनीर अनीर तक भी मना कर दिया जाता है, क्योंकि उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, अच्छा जरूरी तो है ही हमारे उसके लिए, हमारी बॉडी में हर समय चाहिए कोलेस्ट्रॉल, क्यों? सेल मेम्ब्रेन बननी है तो टूट फूट होती रहती है। स्टेरॉल के रोल क्या है? Needed to make bile acid, bile बनाता है, है ना, आ, वो सुनो पित्त की थैली, गॉल ब्लैडर, उसके अंदर से बाइल जूस निकलता है जो कि फैट को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। किसको एब्जॉर्ब करने में? फैट को। Sex hormones and adrenal hormones and vitamin D, लो इसको बनाने में हेल्प कर रहा है। कंपोनेंट ऑफ सेल मेम्ब्रेन, ये तो कितने जरूरी है हमारी बॉडी के लिए, to maintain the fluidity, cell membrane की फ्लूइडिटी समझते हो? मैं फ्लूइडिटी ऑफ फ्लूइडिटी मतलब हमारा जो सेल मेम्ब्रेन है वो एक सेमी जेल टाइप का रहता है। वो जेल टाइप का क्यों रहता है? बिकॉज ऑफ दिस कोलेस्ट्रॉल, या यूं कह लो कि स्टीरॉल। बात तो एक ही है, एनिमल के अंदर स्टीरॉल का रूप, एनिमल में स्टीरॉल के रूप को क्या कहा जाता है? कोलेस्ट्रॉल। ठीक है, liver produce 800 to 1500 milligram of cholesterol daily. तुम चाहे फैट खाओ अन्यथा ना खाओ, लिवर बनाएगा इतना कोलेस्ट्रॉल चाहिए हमारे शरीर को। लिवर बना भी रहा है, तुम एक्स्ट्रा खा भी रहे हो, वर्क कर नहीं रहे हो, तो मोटापा चढ़ना फिर, यानी कि वही फैट फिर हमारी बॉडी में जुड़ना शुरू हो जाता है। Cholesterol forms deposit in the artery wall causing atherosclerosis. यही कोलेस्ट्रॉल धीरे से, है ना, कहां डिपॉजिट हो जाता है? हमारी आर्टरी, आर्टरी यानी कि हमारी नसों में, हमारी नसों में आकर क्या हो जाएगा? डिपॉजिट हो जाता है, और हमारी नसों फिर क्या कहलाता है? एथेरोस्क्लेरोसिस। इसका बड़ा अच्छा डायग्राम है एथेरोस्क्लेरोसिस का, मैं दिखाऊंगा अभी आगे। फिलहाल ये बीमारी है जो हमारी नसें होती हैं, उन नसों में जब ये इस टाइप से आगे डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है, तो ये हमारी नसें क्या होती है? पतली सी होती चली जा रही है। इसके अंदर से यहाँ से क्या निकल रहा है? ब्लड जा रहा है। ये जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं, नसें हैं, ठीक है ना। अब ट्राइग्लिसराइड के बाद एक टर्म जो बार बार आएगा hyperlipidemia में, that is your lipoprotein. Lipoprotein तोड़ लें इसे, लिपिड प्लस प्रोटीन, और लिपिड के अंदर कौन आएगा? फैट। फैट किसका बना हुआ है? ट्राइग्लिसराइड का। तो बन गया हमारा क्या? लाइपोप्रोटीन, दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है। देखो ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, यानी कि सीधी सी बात है, जो लिपिड या फैट है हमारी बॉडी में वो अपनी मर्जी से घूम फिर नहीं सकता है। फैट होता है, डिसॉल्व होता नहीं है, उसको एक खास स्ट्रक्चर में कैद करके फिर इधर से उधर शिफ्ट किया जाता है। बात समझ में आई? फैट को एक खास तरह के चैम्बर में, एक खास तरह के स्ट्रक्चर में कैद करके इधर से उधर शिफ्ट किया जाता है जहां जरूरत होती है। उसी स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं? लाइपोप्रोटीन। तो देखो क्या होता है, ये लाइपोप्रोटीन है, इसके ऊपर एक प्रोटीन की कोटिंग होती है, फॉस्फोलिपिड्स की लेयर है, ठीक है ना, और ये बीच बीच में क्या है? फ्री कोलेस्ट्रॉल है। इसके अंदर भरे हुए हैं क्या? ट्राइग्लिसराइड यानी कि फैट। ये फैट को कवर करके लेकर चलता है और जहां जरूरत होती है वहां पहुंचाता रहता है। कौन? लाइपोप्रोटीन्स। तो लाइपोप्रोटीन मतलब लिपिड और प्रोटीन, ये प्रोटीन की लेयर है ऊपर प्रोटीन और इसके अंदर कौन है, लिपिड्स हैं। ट्राइग्लिसराइड्स कौन है, लिपिड्स हैं। तो मैंने कहा ना लिपिड्स की बातें समझना जरूरी है, लिपिड्स होते क्या है। लिपिड, लाइपोप्रोटीन और ट्राइग्लिसराइड। ट्राइग्लिसराइड इसके अंदर बंद है, इसको बंद कर देंगे पूरा। अब ये लेके जा रहा है, जहां जरूरत होगी वहां जाके छोड़ देगा। लो भैया हम ट्राइग्लिसराइड ले आए, एनर्जी लो, सेल मेम्ब्रेन बनाओ, जो काम करना है करो हमारे बॉडी के अंदर। बात समझ में आ रही है? अब दिक्कत कहां से आएगी समझेंगे अभी उसे बाद में, फिलहाल अभी ये हमारा समझने का काम चल रहा है। अब लाइपोप्रोटीन, लाइपोप्रोटीन कंप्राइज प्रोटीन, इसके अंदर प्रोटीन होता है एंड फॉस्फोलिपिड्स होते हैं। देख लिया हमने, फॉस्फोलिपिड्स हैं, प्रोटीन है। दैट ट्रांसपोर्ट, ये ट्रांसपोर्ट करता है cholesterol and triglycerides in the body. Cholesterol and bound to the fatty acid, है ना, ये कोलेस्ट्रॉल है और ये क्या है, ट्राइग्लिसराइड्स, ये आपस में बंधे हुए हैं। इनको ले जा करके इधर से उधर बॉडी में क्या कर रहा है, ट्रांसफर का काम कर रहा है। बात समझ में आ रही है? Outer surface of lipoprotein contain apolipoprotein. ये पूरा लाइपोप्रोटीन है, इसका जो आउटर सरफेस है, ये जो बाउंड्री वाली बात कर ले यहां से लेके यहां तक, ठीक है, ये ऊपर की परत है, इसको क्या नाम दिया गया, एपोलाइपोप्रोटीन या प्रोटीन डेट बाइंड्स लिपिड, ऐसा प्रोटीन जो लिपिड को बाइंड करता है, तो क्या कहा गया उसको, एपोलाइपोप्रोटीन। क्लियर है? Then phospholipids and free cholesterol, ये फ्री कोलेस्ट्रॉल है जो इनके लिपिड्स के बीच में है, यही फ्री कोलेस्ट्रॉल जो होता है इसको हल्का हल्का जेल टाइप का स्ट्रक्चर प्रोवाइड करवाता है, ठीक है ना। कोर में चले जाएं, कोर मतलब इसके सेंटर में, कोर मतलब सेंटर में चले जाएं अगर, तो ट्राइग्लिसराइड्स एका ट्राइग्लिसरॉल, इसी को ट्राइग्लिसराइड्स बोल दें या एका मतलब या, या हम कहते हैं उर्फ, दो नाम होते हैं, राहुल उर्फ, राहुल उर्फ सोनू, दो नाम हो गए, तो एका उर्फ ट्राइग्लिसराइड बोल लो या ट्राइग्लिसरॉल बोल लो। कोलेस्ट्रॉल ईस्टर, इसको शॉर्ट फॉर्म में सीई पढ़ेंगे हम लोग, क्या पढ़ेंगे, सीई। ये भी इसके अंदर पाया जाता है, ये कोर में, इसके सेंटर में। बात समझ में आ रही है? अब आगे आते हैं टाइप्स ऑफ लाइपोप्रोटीन या पैथोजेनेसिस। देखो पैथोजेनेसिस मतलब डिजीज किस तरह ये बढ़ती है हमारी बॉडी में, हाइपर लिपिड यानी लिपिड बढ़ कैसे जाते हैं हमारी बॉडी में। देखो सिंपल सा सिस्टम समझते हैं क्या चलता है हमारी बॉडी में। काइलोमाइक्रोन, जो भी हम फैट खाएंगे, जो भी हम फैट खाएंगे वो काइलोमाइक्रोन के रूप में एक स्ट्रक्चर होता है, डाइजेशन में पढ़ेंगे हम लोग हैप में, काइलोमाइक्रोन के रूप में हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब होता है, ब्लड से पहुंचता है लीवर में, लीवर इसको किसमें बदल देता है, वीएलडीएल में, वीएलडीएल से IDL intermediate density protein, very low density protein, और अल्टीमेटली किसमें कन्वर्ट होता है ये, लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। देखो समझने की कोशिश करना, वेरी लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन यानी कि लिपिड और प्रोटीन की डेंसिटी बहुत कम है, फैट की बहुत ज्यादा है, ठीक है ना। अब जो अच्छा वाला होता है जिसे हम कहते हैं good cholesterol, that is HDL, high density lipoprotein, इसके अंदर लिपिड और प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होगी, लिपिड और प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होगी, ये लिपिड और प्रोटीन की मात्रा ऊपर ज्यादा होगी, अंदर का जो भरा हुआ कंटेंट है वो बहुत कम होता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन या गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। ये जो इस तरीके से यहां से लेकर यहां तक ये बनता है, जब ये प्रोसेस बहुत ज्यादा हो जाती है, गुड कोलेस्ट्रॉल बॉडी में कम बनने लगता है, एलडीएल ज्यादा बनने लगता है, ठीक है, तो यही हम कह सकते हैं पैथोजेनेसिस हो रही है, ठीक है। अब पैथोजेनेसिस में इसमें लिख क्या सकते हैं हम लोग, आओ समझते हैं। तो देखो क्या हुआ, शुरुआत कहां से हो रही है, chylomicron, they deliver dietary, dietary मतलब जो हमने खाना खाया, डाइटरी मतलब जो हमने डाइट ली, जो हमने खाना खाया, डाइटरी ट्राइग्लिसराइड। अब देखो ट्राइग्लिसराइड आ गया, टर्म बार बार आएंगी मैंने कहा था, तो समझ जाना। अब जिनको यहाँ पे अभी भी थोड़ा कंफ्यूजन है, खटाक से वीडियो को पॉज करें, वापस जाएं, ट्राइग्लिसराइड देखें और फिर वापस आएं। कोलेस्ट्रॉल बता दिया मैंने क्या होता है, ठीक है ना। स्टीरॉल का, स्टीरॉल की वैरायटी है, स्टीरॉल तीन टाइप के होते हैं, कोलेस्ट्रॉल वाला होता है जो एनिमल में पाया जाता है, बाद बाकी एक फंगल में पाया जाएगा, एक प्लांट में पाया जाएगा, ठीक है। Triglyceride and cholesterol to liver and peripheral, peripheral मतलब होते हैं जो बाहर की तरफ हमारी बॉडी में जो आउटर टिश्यूज होते हैं, टिश्यूज। तो काइलोमाइक्रोन, काइलोमाइक्रोन रेमनेंट, रेमनेंट मतलब होता है बचा खुशी चीज, कोई चीज बची खुची होती है उसे रेमनेंट कहा जाता है। क्यों बचा खुचा कहा गया इसको? They are produced when triglycerides are removed. अब इसके अंदर से ट्राइग्लिसराइड्स को रिमूव कर दिया गया है from chylomicron, thus they are rich in cholesterol ester, ठीक है। इसके अंदर ट्राइग्लिसराइड थे और कोलेस्ट्रॉल थे, ट्राइग्लिसराइड रिमूव कर दिए गए तो अंदर क्या बचेगा, केवल कोलेस्ट्रॉल बचेगा। तो अच्छा, कोलेस्ट्रॉल ईस्टर मतलब ऐसा कोलेस्ट्रॉल जो ईस्टर के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो अब इसके अंदर जब कोलेस्ट्रॉल ईस्टर की मात्रा ज्यादा है, बेटा यही सब तुम्हारे वन मार्क्स क्वेश्चन बनते हैं जाकर के, यही जब कोलेस्ट्रॉल ईस्टर की मात्रा ज्यादा है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, काइलोमाइक्रोन रेमनेंट कहते हैं। Very low density lipoprotein, they are made in liver, ये लीवर में बनते हैं, and are rich in triglyceride. इसके अंदर ये अब क्या है, जैसे यहां पर ट्राइग्लिसराइड को निकाल दिया गया है, लीवर एक काम करता है कि उसके अंदर से इन कोलेस्ट्रॉल को निकाल देगा, केवल केवल क्या बच्चे रह जाएंगे इसके अंदर। तो वीएलडीएल के अंदर क्या मात्रा ज्यादा है, ट्राइग्लिसराइड की। रेमनेंट के अंदर क्या मात्रा ज्यादा है, कोलेस्ट्रॉल ईस्टर की। Intermediate density lipoprotein, they are produced when triglycerides are removed from VLDL. जब वीएलडीएल में से ट्राइग्लिसराइड रिमूव कर दिए जाते हैं, thus like the chylomicron remnant they are rich in cholesterol. Chylomicron remnant की तरह ही ये इसके अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज्यादा हो जाती है। Because they are formed from VLDL, intermediate density lipoprotein are sometime referred to as VLDL remnant. तो वीएलडीएल से बनते हैं तो इसको हम लोग कई बार वीएलडीएल रेमनेंट यानी कि वीएलडीएल का बचा खुचा पार्ट भी बोल देते हैं। क्लियर है बातें? Low density lipoprotein, they are produced after even more triglycerides are removed. Triglyceride तो रिमूव किए गए और निकाल देंगे, ठीक है, from the very low density lipoproteins and their remnant thus LDL is very rich in cholesterol. LDL के अंदर क्या चीज मात्रा ज्यादा होगी? कोलेस्ट्रॉल। तो सिर्फ और सिर्फ गौर से देखिए, अगर हम लोग केवल जो वेरी लो डेंसिटी प्रोटीन थी उसके अंदर क्या थी? ट्राइग्लिसराइड ज्यादा है, ठीक है, और जो बाकी सबके अंदर क्या चीज ज्यादा है? कोलेस्ट्रॉल ज्यादा है, इसीलिए कहा जाता है बॉडी में कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, ठीक है। वो भी एक क्या है, लिपिड का पार्ट है, यानी फैट का रूप है, which it carries to the peripheral tissue. अब ये पेरिफेरल टिश्यू में जाकर के यहाँ खाल में जम जाएगा, गालों में जम जाएगा, हार्ट में जमेगा, कहीं लिवर के टिश्यू में जाके जमेगा। LDL is sometime referred to as bad cholesterol, गंदा कोलेस्ट्रॉल है ये, ठीक है ना, इसी से बीपी भी फिर बढ़ने लगता है। क्यों बढ़ेगा बताता हूं मैं अभी। Because it distribute cholesterol throughout the body and vessel, पूरी बॉडी में जमा होगा, पूरी बॉडी एक तरह से मोटी होने लगती है फिर, ठीक है, okay. In the vessels, vessels यानी कि नसें हमारी, the deposits cholesterol contribute to obstructive plaque. Obstructive मतलब बाधा, कोई चीज रोक दे, प्लेक, प्लेक मतलब होती है एक तरह की गंदगी, फॉर्मेशन एंड एथेरोस्क्लेरोसिस, और क्या हो जाता है? एथेरोस्क्लेरोसिस हो जाता है। क्लियर है? तो लो डेंसिटी क्या कर रही है? ब्लड वेसल में जाकर के एक गंदगी जमा दे रही है और एक बीमारी पैदा कर रही है, एथेरोस्क्लेरोसिस, ठीक है ना। ये hyperlipidemia के बाद की कंडीशन होती है, ठीक। इसको जरा देख लेते हैं, लो डेंसिटी एथेरोस्क्लेरोसिस, इसको थोड़ा समझ लेते हैं, फिर एचडीएल पे आते हैं। तो देखो यहां पर क्या हो रहा है, बात को जरा गौर से समझना। ये देखो क्या है, हमारी बॉडी में लिपिड बहुत सारा बढ़ गया है ना, एलडीएल लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन घूम रहा है ये। अच्छा, ये अब किस कुछ लोगों को बात समझ में नहीं आ रही, ये स्ट्रक्चर क्या है। ये आर्टरी का ल्यूमन देखो लिखा हुआ है, यानी कि ये स्ट्रक्चर क्या है, इस तरह से ये क्या है, मेरे पास क्या है, ब्लड वेसल है। तो ये ब्लड वेसल में ये अंदर की लेयर है, ये इसकी तीन परतें होती हैं, ठीक है। तो ये जो सबसे अंदर की परत है ये रही, ये परत देख रहे हो, ये, ये आ रही, ये रही परत। तो ये इसको मैंने इतना कट कर दिया है आधा, और ये इतना हिस्सा इस टाइप से दिखा रखा है। बात समझ में आ रही है? और यहां से क्या फ्लो कर रहा होगा, ये यहां से, ये इसके अंदर से क्या जा रहा है, ब्लड जा रहा है, ठीक है ना। तो ये पार्ट को कट करके अंदर वाले पार्ट को दिखा रखा है। अब बात को समझना है, इसकी तीन लेयर होती हैं, जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं उसकी तीन लेयर होती है। सबसे अंदर वाली को क्या बोलते हैं, इंटाइमा बोलते हैं, ठीक है ना। यहां लिखा होगा ट्यूनिका इंटाइमा, ट्यूनिका मीडिया, ठीक है, बीच वाली को मीडिया कहा जाता है, इंटीमा, इंटाइमा अंदर वाले को। तो ये सबसे अंदर वाली लेयर है ये, ठीक है, उठ गई है फैट जमा होने की वजह से। तो देखो क्या हो क्या रहा, घटना क्या घटी, जब एलडीएल की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ गई है तो ये क्या करता है, एंडोथेलियल सेल के अंदर घुस जाता है ये, जब ये यहां घुस जाता है तो यहां पर आकर के ना इन्फ्लेमेशन, यानी कि एक तरह से कह लो कि दिक्कत देना शुरू करता है। ये दिक्कत देना शुरू करता है, मोनोसाइट्स कहते हैं अच्छा रुको हम तुम्हें मारेंगे आकर के। मोनोसाइट यानी कि जो हमारे बॉडी में डिफेंस क्रिएट, डिफेंस का काम करते हैं, ये अंदर घुसते हैं, ये भी अंदर आ जाते हैं, ये आकर के इसको खा लिए। खाने के बाद जब ये खा लेते हैं तो इसके अंदर बहुत सारा फैट जम जाता है। किसके अंदर? ये इम्यून, ये मैक्रोफेजेस होते हैं, क्या बोलते हैं इनको, मैक्रोफेजेस। ये भी घुस गए इसके पीछे पीछे और इन्होंने इसको खाना शुरू किया। खाने के बाद ये फूल जाते हैं, ठीक है, क्या हो जाते हैं, ये फूल जाते हैं और इनके अंदर बहुत सारा फैट आ जाता है। जो मैक्रोफेजेस जिसको इसे खा करके नॉर्मल मैकेनिज्म में जब ये सही काम कर रही होगी हमारी बॉडी, तो नॉर्मल केस में इसको खा के खत्म कर देगा ये। लेकिन जब ये खा के खत्म नहीं कर पाता है तो ये फैट इसके अंदर जमा होता है, जमा होता है, फूल जाता है, ये खुद भी फूल जाता है, सही से काम नहीं कर पा रहा क्योंकि अब दिक्कत होना स्टार्ट हो गई है। तो जब ये फूल जाता है तो इसको हम लोग कहते हैं फॉर्म सेल। क्या कहते हैं? Foam cell. Macrophage transform into the foam cell. अब फॉर्म सेल्स क्या होता है, इतना ज्यादा हो गया है कि ये लिपिड्स को खत्म नहीं कर पा रहा है, या यूं कह लें कि यहां से निकाल के वापस सर्कुलेट करके निकाल नहीं पा रहा है इसको। तो अल्टीमेटली होता क्या, foam cells die releases lipid debris, ये मर जाएंगे बेचारे और अपने अंदर से बहुत सारा लिपिड फिर यहाँ पे छोड़ जाते हैं, ठीक है। सेम फिर क्या होता है, यही प्रोसेस होती है जो migration of smooth muscle cells, जो हमारे मसल सेल्स होते हैं वो इसको खत्म करने की कोशिश करते हैं, वो भी नहीं कर पाते हैं, यही मर जाते हैं। फिर ये भी अपने अंदर से खूब सारा क्या करते हैं, एक तरफ ये सब मिलके एक जगह पर क्या करते जा रहे हैं, इसको इकट्ठा करते जा रहे हैं। यहाँ पे धीरे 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 फैट जमा होता जा रहा है, फैट जमा होता जा रहा है, ये लेयर ऊपर को उठती चली जाएगी। क्लियर है? अब क्या होगा, ये देखो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर, ये जमा सारा फैट, देख रहे हो, ये ये सारा फैट जमा है। ब्लड वेसल हमारी सुकड़ गई, देख रहे हो, ये आउटर लेयर, मिडल लेयर, अंदर इंटीमा, ब्लड वेसल सुकड़ गई है, सुकड़ गई है बहुत ज्यादा। कई बार क्या होता है, रप्चर हो जाता है, ठीक है, यहां से ये फूट जाएगा और ये पूरा ऐसे ऐसे करके इसको ब्लॉक कर देता है। कई बार जहां ब्लॉक हुआ वहां पड़ता है फिर अटैक, अगर हार्ट की आर्टरी ब्लॉक होती है तो। बात समझ में आ रही है? तो ये था हमारा बैड कोलेस्ट्रॉल, किस तरीके से अल्टीमेटली यही बीमारी है एथेरोस्क्लेरोसिस। ये hyperlipidemia नहीं है, hyperlipidemia की वजह से हो गया ये एथेरोस्क्लेरोसिस। hyperlipidemia वहीं तक था कि एलडीएल की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाए अगर बॉडी के अंदर तो hyperlipidemia हो जाता है। अब देखो क्या होता है, मैंने जैसे कहा कि हाइपर जो लिपिड होते हैं उसकी हमारी बॉडी को जरूरत है, क्योंकि भाई बहुत सारे काम कर रहा है वो, तो जब एक्स्ट्रा हो जाता है तो हमारी बॉडी उसको बाहर भी निकालती रहती है। तो जो हमारे पास एचडीएल होता है, गुड कोलेस्ट्रॉल जो होता है एचडीएल, वो क्या करता है, जो ब्लड में, जो ब्लड में ये देख रहे हो, ब्लड में जो ये, ये वाला कोलेस्ट्रॉल जो एक्स्ट्रा बह रहा है, वो एचडीएल क्या करता है, उसे ले लेकर वापस से कहां लेके आता है, लिवर में लेके आता है। लिवर उस कोलेस्ट्रॉल को किसमें बदल देता है, कॉलिक एसिड में। और cholic acid in liver, this cholesterol can be used for bile acid synthesis और डिस्पोजल वाया द बाइल. यही कॉलिक एसिड फिर बाद में क्या होता है, बाइल एसिड के रूप में बदल जाता है। बाइल एसिड फिर क्या फैट को डाइजेशन में काम करता है, या अगर एक्स्ट्रा है तो फीसेस पॉटी के थ्रू ये एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल फिर बाहर निकाल देते हैं लिवर हमारा।
तो कह रहा था selective transfer of cholesterol, cholesterol का transfer from peripheral cells to HDL and from HDL to the liver. Cell से कहां, ये जो एचडीएल होता है ना, एक तरह से ऐसे खींचने का काम करता है, पूरी प्रोसेस है, यहां मैं पूरा एक्सप्लेन नहीं कर रहा, बड़ी मैकेनिज्म है। ऐसे मान लो ये जाएगा, कहेगा अच्छा अच्छा तुम्हारे पास यहां पर खींच लेगा, एचडीएल क्या करेगा, इसको खींच लेगा, अपने अंदर भर लेगा, फिर खींच लेगा, भर लेगा, खूब सारा भर जाएगा, फिर ये आगे जाएगा और जाकर के लीवर में जाके रिलीज कर देता है, किसको, फैट को, ठीक है। And from HDL to the liver is known as reverse cholesterol transport. ये रिवर्स हो गया, पहले लीवर ने ट्रांसपोर्ट करके दिया ब्लड के अंदर और सेल के अंदर, ताकि सेल उसका इस्तेमाल कर सके अपने काम के लिए। जो एक्सेस था एचडीएल ने वापस उसको लीवर के पास भेज दिया। तो इस तरीके से प्रोसेस चलती रहती है ये। और एक्सेस वाला वापस क्या है, लीवर उसको फिर अपना इस्तेमाल में ले लेता है बाइल का जूस बनाने में, जो कि हमारे लिए फायदेमंद होता है, या बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा है और बॉडी सही काम कर रही है तो पॉटी के थ्रू बॉडी से बाहर निकाल देगा। यही है रिवर्स। यही सिस्टम जब बिगड़ जाएगा तो वापस नहीं आ पाता लीवर में, ठीक है ना। लीवर की कन्वर्ट करने की क्षमता घट जाएगी तो लीवर के अंदर फैट जमा हो जाता है, ये सब चीजें होती हैं। फिर बात समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से। hyperlipidemia पूरा केस क्लियर, ठीक है। ये आगे की बीमारी होती है, इसको अभी हमें नहीं पढ़ना है, तो हम लोग वापस से आते हैं H D L, high density lipoprotein, यानी कि इसके अंदर लिपिड और प्रोटीन की डेंसिटी ज्यादा होगी, ठीक है। तो क्या है यहां पर जरा देख लें हम लोग। They are part of the reverse cholesterol transport pathway, मैंने बताया अभी, रिवर्स करता है, कोलेस्ट्रॉल को वापस लेके आएगा लीवर में, carry cholesterol from the peripheral tissue to the liver, वापस पेरिफेरल टिश्यू से लीवर में लेके आएगा। वेयर कोलेस्ट्रॉल फॉर्म बाइल, जहां कोलेस्ट्रॉल बाइल बन जाता है और रिमूव थ्रू फीसेस या पॉटी के थ्रू बॉडी से बाहर हो जाएगा जो एक्स्ट्रा होगा। In addition to removing excess cholesterol, high density lipoprotein have various other anti atherogenic property. Extra cholesterol को बाहर निकाल ही रहा है, ये जो एथेरोजेनिक, ये जो एथेरोजेनेसिस होगी ना, ये कोलेस्ट्रॉल जम रहा है, इसको कम करने में भी जो हमारे पास ये है, क्या कहते हैं, एचडीएल, वो भी काम कर रहा है। उसके अलावा भी इसके पास एंटी एथेरोजेनिक प्रॉपर्टी है, so it they are often refer to as good cholesterol, इसीलिए इसको हम लोग गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। बात समझ में आ गई होगी पूरी कहानी। ये जो हम लोग रोजमर्रा की जिंदगी में सुनते हैं, ये तो होगी हमारा समझने की बात है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अब हमारा मेन स्टार्ट होगा कि हमें लिखना क्या है। अब इसके अंदर ये सारे टर्म जो कि लाइपोप्रोटीन है, ट्राइग्लिसराइड है ना, अगर ये क्लियर है, अब मुश्किल से पांच से दस मिनट टॉपिक करें स्टार्ट। मजा आया? चलो, तो ये हो गया हमारे पास। अब देखो डेफिनेशन क्या बोल रहा है, अब फटाफट हो जाएगा ये। hyperlipidemia या इसको हाइपर कोलेस्ट्रोमिया कह लो, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, या डिसलिपिडीमिया कह लो, ठीक है, is the presence of raised, raised मतलब बढ़ा हुआ, और एबनॉर्मल जो नॉर्मल लेवल नहीं है, किसका, लिपिड का और लाइपोप्रोटीन। अब बच्चे कहेंगे अभी मैं डायरेक्ट बोलता लाइपोप्रोटीन तो समझ में नहीं आता, अब अच्छा लाइपोप्रोटीन तो बताया था अभी सर ने, क्लियर है, ठीक है ना। लिपिड का बढ़ जाना या लाइपोप्रोटीन का बढ़ जाना कहां पर, ब्लड में। और लाइपोप्रोटीन की कौन सी वैरायटी बढ़ जाएगी, एलडीएल, ठीक है। तो ये वाला लाइपोप्रोटीन ब्लड में बढ़ जाता है। Hyper cholesteremia is often defined as, कैसे इसको डिफाइन करते हैं हम लोग? कोलेस्ट्रॉल की मात्रा 200 mg से ज्यादा हो जाए, लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन इतना ज्यादा हो जाए, हाई डेंसिटी की वैल्यू कम हो जाए, ज्यादा होनी चाहिए, हाई डेंसिटी ज्यादा रहेगा शरीर में तो वो मैंने बताया क्या काम करता है। तो अब ये सारी बातें समझ में आ रही होंगी। हाइपर ट्राइग्लिसराइडेमिया का लेवल अबव 150 होना चाहिए। अब अगर तुम्हारे घर में किसी को हार्ट की या फैट की प्रॉब्लम है और अब डॉक्टर कहेगा कि भैया इसका लिपिड प्रोफाइल कर लो, क्या कर लो? लिपिड प्रोफाइल, और उसमें जब ये वैल्यू लिखी होंगी तुम कहोगे सटाक से आ रही है तो मेरे को पता है, आता है, यही तो मजा है, फार्मेसी को पढ़ के करोगे तो मजेदार चीज है, आधे डॉक्टर तो बन ही जाते हो, मतलब डॉक्टरी लेवल की हर चीज समझ में आने लगेगी। क्लियर है? आगे आते हैं। अब देखो कहानी वही है, lipoproteins are particle made up of protein and fats, fat करो लिपिड कह लो। अब मैं ऐसी लाइन लिख के छोड़ दूं, रीड कर दूं तो मजा नहीं है इसमें फिर, ठीक है ना। तो इसको आप समझ में आना चाहिए। दे कैरी, ये कैरी करते हैं, लेके जाते हैं cholesterol through your blood stream. Blood stream मतलब खून की धारा के साथ ये तुम्हारे क्या लेके जाते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कैरी करके लेके जाते हैं। The density of lipids and the type of protein, मैंने बताया था ना प्रोटीन होता है उसके अंदर लिपिड भरा होता है, कौन कम ज्यादा है, determine the fate of particle. वो फेट मतलब पार्टिकल का भविष्य डिसाइड करेगा, किसका? लाइपोप्रोटीन पार्टिकल का, कि वो एचडीएल है, एलडीएल है, आईडीएल है या वीएलडीएल है। And its influence on metabolism, और उसका असर पड़ेगा मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म तो क्लियर है ना, हमारी बॉडी के जो रिएक्शंस होती हैं। Lipids are insoluble, insoluble in aqueous solution, पानी में घुलते हैं, देयरफॉर लिपिड्स या fatty molecules are transported in protein capsule. इस प्रोटीन कैप्सूल को ही हम लोग क्या बोलते हैं, लाइपोप्रोटीन, है ना। सॉल्युबल नहीं है इसीलिए लाइपोप्रोटीन के रूप में एक होते हैं, ठीक है। सारी बात की अभी हमने। Hyperlipidemia जो ऑफन एसिम्टोमेटिक, एसिम्टोमेटिक मतलब जिसका कोई लक्षण नहीं है, तुम्हारा बॉडी में कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है ऐसे समझ में नहीं आएगा। कब समझ में आएगा? It significantly increase one's risk for cardiovascular disease, specially atherosclerosis. जब तुम्हारे चेस्ट में पेन होना स्टार्ट हो जाएगा, सांस सांस लेने में दिक्कत आएगी, कुछ और दिक्कतें स्टार्ट होगी, तब समझ में आता है। शुरुआत में पल्ले ही नहीं पड़ेगा किसका, कि hyperlipidemia हो गया है। तो इसका बेस्ट ये होता है आफ्टर द एज ऑफ 30 और 35, ठीक है ना। हर इंसान साल में एक बार ही लिपिड प्रोफाइल करवा ले अपना, और खास करके वो लोग जो बाहर का खाना ज्यादा खाते हैं, ठीक है, फैट ज्यादा खाते हैं, वो लोग अपना लिपिड प्रोफाइल साल में एक बार पक्का करवाएं। चलें आगे, क्लासिफिकेशन ऑफ hyperlipidemia. Hyperlipidemia दो तरह की होती है। अब भाई खाने पीने से हुई हो तो सही है, लेकिन जिन लोगों को बेचारों की किस्मत खराब है, जेनेटिक हो गया, क्या हो गया, जेनेटिकली, अब उसका तो फिर मुश्किल है, वो कितना भी फैट नहीं खाएगा उसको होगा ही होगा। क्यों होगा समझते हैं बात को। प्राइमरी फैमिलियल हेरिडिटी यानी कि पारिवारिक hyperlipidemia is genetically determined. Type 1 chylomicron body में अपने आप से बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, एलडीएल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा या एलडीएल वीडीएल दोनों बढ़ जाएंगे। टाइप 3 में आईडीएल बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। टाइप 4 में वीएलडीएल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। टाइप 5 में वीएलडीएल एंड काइलोमाइक्रोन दोनों की मात्रा बहुत ज्यादा बॉडी में बढ़ जाएगी, अपने आप बढ़ती है, ये जेनेटिक होता है।
ठीक है, तो जेनेटिक वाला हो गया। सेकेंडरी की बात करें तो एक्वायर्ड, एक्वायर्ड मतलब पैदा होने के बाद हमारे जो रहन सहन और खान पान की वजह से हो गया। हाइपर कोलेस्ट्रोमिया, हाइपोथायरॉयडिज्म है ना, इसका रीजन क्या है? हाइपर कोलेस्ट्रोमिया, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया या थायराइड घट गया, नेफ्रोटिक सिंड्रोम, ठीक है, एंड ड्रग्स, या कोई ड्रग्स दवाइयां वगैरह ले रखी है। हाइपर ट्राइग्लिसराइडेमिया हो गया, ट्राइग्लिसराइड्स की मात्रा बढ़ गई, ठीक है, बहुत ज्यादा अल्कोहल लेने की वजह से, गाउट है ना, यूरिक एसिड जमने की वजह से, या क्रोनिक रीनल फेलियर या किडनी के काम ना करने की वजह से, ठीक है। तो दो टाइप के रहेंगे हमारे पास, याद रहेगा, प्राइमरी और सेकेंडरी। ये जेनेटिक होता है और ये हमारा बाद में आता है। अब क्या कह रहा है, एटियोपैथोजेनेसिस देख लें, यानी कि कॉज और फिर आगे कैसे वो प्रोग्रेस करेगी। Hyperlipidemia can be caused by primary, caused by primary causes genetic. पहला कॉज क्या है? जेनेटिक और सेकेंडरी कॉजेस। अच्छा, ये हो सकता है प्राइमरी कॉज की वजह से, यानी जेनेटिक की वजह से, और सेकेंडरी कॉज की वजह से। अब ये तो इसको देख के लिख दोगे, ठीक है। डाइट, अंडरलाइंग डिजीज, डाइट की वजह से हो सकता है, आप बहुत ज्यादा फैट खा रहे हो, कोई डिजीज की वजह से हो सकता है, या कोई दवाई खा ली हो आपने जो रिएक्ट करी हो। Primary hyperlipidemia is associated with the high morbidity and mortality. भाई जब hyperlipidemia जेनेटिक है तो दवाइयां भी काम नहीं करती, मौतें ज्यादा होती हैं, ठीक है। High morbidity and mortality. और defect often occur in lipid metabolism, lipid के मेटाबॉलिज्म में डिफेक्ट हो जाता है। और transport in primary hyperlipidemia resulting in reduce LDL receptor activity. अब होता क्या है, लो डेंसिटी रिसेप्टर, मतलब कि लिवर एचडीएल क्या करता है, लो डेंसिटी को लेके आएगा। अब बात को समझना है, इसको समझाता हूं मैं। अच्छा, इसको ब्लैक कर दें, हाँ, जैसे मान लो ये लिवर है, ठीक है, अब मान लो ये एचडीएल है, ये अपने साथ पकड़ के लेके आया किसको, एलडीएल को। कहां से पकड़ के लेके आया, ये पकड़ा हुआ है इसने, पकड़ के लेके आया ब्लड से। इसने कहा लिवर पकड़ो इसको, मैं ले आया। लिवर कह रहा है भैया जेनेटिक प्रॉब्लम है, हम इसे पकड़ नहीं सकते, ठीक है। लिवर कह रहा है तुम ले तो आए, अच्छी बात है, लेकिन मैं इसको कैसे लूं वापस, जेनेटिक डिफेक्ट है, मेरे पास ये रिसेप्टर ही नहीं है इसको पकड़ने के लिए, ठीक है। अब जब ये वापस लिवर नहीं ले पाएगा तो जैसे मैंने बताया था लिवर ही इसको तोड़ के वापस इस्तेमाल करता है। फिर क्या हो गई, दिक्कत हो गई। लिवर ने कहा भाई मेरे पास तो ये समस्या है, मैं इसको वापस नहीं ले पा रहा, जेनेटिक प्रॉब्लम है, ठीक है, बस वही कह रहा है। बात समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से, क्लियर है। आओ आगे देखें। तो कह रहा है reduce LDL receptor, LDL receptor की कमी है, and accumulation of LDL cholesterol in the plasma. अब वो धीरे धीरे कहां बढ़ जा रहा है, ब्लड के प्लाज्मा में बढ़ जाएगा, लीडिंग टू एथेरोजेनेसिस, और फाइनली क्या हो जाएगा, एथेरोजेनेसिस होती है। क्लियर हुआ? जेनेटिक वाले में क्या सीन रहेगा, आगे आते हैं।
All patient should be evaluated for secondary causes. Her patient को जनरली जब भी लिपिड होता है तो हमेशा डॉक्टर सेकेंडरी कॉज यानी कि खान पान उसके लिए ही क्या करता है, ट्रीटमेंट देना स्टार्ट करता है या डायग्नोज करवाएगा, ठीक है। Disease such as diabetes mellitus, diabetes की चेकिंग करा लेगा, हाइपोथायरॉयडिज्म की चेकिंग करवा लेगा, कशिंग सिंड्रोम को चेक करवा लेगा, ऑब्स्ट्रक्टिव लिवर डिजीज को चेक करवा लेगा, इनके सबके टेस्ट मौजूद हैं। नेफ्रोटिक सिंड्रोम, अल्कोहल या इन सब के लिए पूछ लेगा। अगर इनमें से कुछ भी नहीं निकलता है तब फिर डॉक्टर कहता है भैया अब जेनेटिक वाला टेस्ट करवा के देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो सेकेंडरी कॉजेज ऑफ hyperlipidemia, इसमें बीमारियां कौन कौन सी हैं सारी याद करो, सारी करना, अदरवाइज आठ दस याद कर लेना। तो देखो एक्रोमेगली, अल्कोहल, बर्न्स है ना, बर्न्स मतलब होता है कोई कोई जल जाता है इंसान किसी हादसे में, रीनल फेल, किडनी फेल हो गया, डायबिटीज हो गया, ग्लाइकोजन स्टोरेज डिजीज हो गया, hyper androgen in women, hyper androgenesis in women, lipo, अब जो याद ना रहे, जैसे ये याद नहीं रहेगा, ये याद नहीं, पैंक्रियाटाइटिस, पैंक्रियास की प्रॉब्लम हो गई, सिस्टेमिक ये याद नहीं रहेगा, ये याद नहीं, ओबेसिटी याद रहेगा, ठीक है। ये हाइपर कोलेस्ट्रोमिया का था, ये हाइपर ट्राइग्लिसराइडेमिया का था, लेकिन तुम इसको कॉमन में लिख सकते हो hyperlipidemia में। देन कोलेस्टेसिस, कोलेस्टेसिस अभी बताऊंगा मैं क्या होता है। देन गॉल स्टोन वगैरह जो होता है ना लिवर के अंदर बढ़ जाता है, कशिंग सिंड्रोम आ गया, फिर आएगा हाइपरथायरॉयडिज्म आ गया, नेफ्रोटिक सिंड्रोम यहाँ पे भी, ऑब्स्ट्रक्टिव लिवर डिजीज इसमें भी आ गया ये। तो जो याद है, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ जाना, मतलब लिपिड के जो पार्ट हैं, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ जाना या ट्राइग्लिसराइड का बढ़ जाना, ठीक है, या लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन का बढ़ जाना। माल न्यूट्रिशन है, माल न्यूट्रिशन मतलब खान पान का प्रॉपर ना मिल पाना, माल ऑब्जॉर्प्शन है, बॉडी जो हमने खाना खाया प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हुआ है, ठीक है। और उसके बाद एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, एड्स आ गया इसके अंदर, क्रोनिक लिवर डिजीज, लिवर की कोई प्रॉब्लम हो जाए, ठीक है। देन यहाँ पे आ जाए ओबेसिटी है, तो मैं ये नहीं कह रहा हेडिंग वाइज याद कर लो, लेकिन हाँ ये बीमारियां हैं, ये तुम्हें पता होनी चाहिए, इन सब बीमारियों में hyperlipidemia हो जाता है। देन क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन कैसे पता चलेगा, तो देखो usually asymptomatic until one of the following, समझ में नहीं आता है कि hyperlipidemia हो गया कब तक, जब तक कि इनमें से कोई डिजीज लक्षण ना दिख जाए। Cardiovascular disease, congestive heart failure, ACS, PAD, ठीक है। देन ओबेसिटी, मोटापा, diabetes mellitus, cholelithiasis, gall stone, gall bladder में पत्थर पथरी आ जाएगी। नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर, दारू वारू कुछ नहीं पीता इंसान लेकिन तब भी लीवर में फैट जमा हो गया। जनरली फैट, लीवर में फैट किसके जम जाता है, जो लोग अल्कोहल ड्रिंक पी करते हैं, ठीक है। फिर आता है तुम्हारे पास जेंथिलेस्मास, देन है तुम्हारे पास आर्कस कॉर्निया। आर्कस कॉर्निया क्या है, यहां पर देखें जाकर गौर से, कॉर्निया के आसपास देख रहे हो ये व्हाइट व्हाइट सा, ये इस तरह की एक लेयर जमा हो जाती है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, आर्कस कॉर्निया, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है, चलें आगे।
अब इसके ट्रीटमेंट की अगर हम बात कर लें तो ट्रीटमेंट में नॉन नॉन फार्माकोलॉजिकल, तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज में नॉन फार्माकोलॉजिकल सबका सेम है। डाइट, अच्छा खाओ, अच्छा फूड वो करो, खाना खाओ, avoid saturated fat, saturated fat को मत खाओ। अब सैचुरेटेड फैट किस किस में मिलता है उसकी एक लिस्ट बना लो। फाउंड किसमें मिलता है generally? Meat, bacon, sausage, full fat dairy product. Choose lean protein like chicken, turkey and fish when possible, ठीक है ना। ज्यादातर कोशिश करो फिश खाओ या चिकन खाओ, ये सब नहीं खाना चाहिए। स्विच टू लो फैट और फैट फ्री डेयरी, कम फैट वाला खाना या फैट हो ही ना उसके अंदर। यूज मोनो अनसैचुरेटेड फैट। अब देखो मैंने कहा था ना ये टर्म पीछे आया था वहां पर, अब नहीं पता ये क्या होता है, तो बच्चा पूछेगा ये क्या होता है, अब मैंने समझा दिया। Like olive and canola oil of oil for cooking. Cut out the trans fat. Trans fat are found in fried food. जो फ्राइड फूड होता है ना, एक्चुअली जो खाना तेल को बार बार हम लोग क्या तलते भूनते हैं, तेल को बार बार क्या कर रहे हैं हम लोग, तलते भूनते हैं, तो उस केस में क्या होता है, वो ट्रांस फैट में बदल जाता है। बात समझ में आ रही है? तो ट्रांस फैट यानी कि इसीलिए कहते हैं जो बाहर का खाना पीना होता है वो नहीं खाना चाहिए, क्योंकि वो लोग बार बार उसी तेल में तलते हैं, वो तेल कई बार खौल चुका होता है। Then omega three fatty acid है many heart benefit. Omega three fatty acid खाना चाहिए। Increase your fibre intake, fibre मतलब खीरा, ककड़ी, फ्रूट्स, ये सब खाओ। ईट मोर फ्रूट्स, है ना। वेट को लूज करो, ठीक है। एक्सरसाइज करो रेगुलर, ये सब जनरल बातें हैं। स्मोक कर रहे हो छोड़ दो उसको, है ना। तो ये सारी बातें हैं, तो हमको ये सारी चीजें फॉलो करनी है। अब फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट के अंदर H M G C O reductase inhibitor, ये जो होता है, ये H M G C O, ये क्या करेगा, इसको इस्तेमाल करने से एल डी एल का लेवल, यानी कि ये जो रिडक्टेस इनहिबिटर होता है, ये जो होता है एल डी एल बनवा, बनाता है लीवर के अंदर, ठीक है। तो ये अगर खाओगे जो इसको H M G C O A को क्या कर दे, डिक्रीज कर देगा, तो इसका ये क्या करेगा, एल डी एल को डिक्रीज करवा देगा, एच डी एल बढ़ेगा, ट्राइग्लिसराइड डिक्रीज कर जाएंगे। कोलेस्ट्रॉल एब्जॉर्प्शन इनहिबिटर, कोलेस्ट्रॉल को एब्जॉर्ब करने वाले, जो कोलेस्ट्रॉल को एब्जॉर्ब करवाते हैं, ऐसी दवाई खाओ कि एब्जॉर्ब ही ना हो, तो एलडीएल डिक्रीज कर जाएगा, एचडीएल बढ़ेगा, ट्राइग्लिसराइड डिक्रीज कर जाएगा। कौन है इसके अंदर agent? Ezetimibe. Then nicotinic acid, ये एलडीएल को डिक्रीज कराएगा, एचडीएल को इंक्रीज कराएगा, सब में सेम ही है। फाइब्रिक एसिड और बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट, तो ये दवाइयां लेने से क्या होगा, हमारी बॉडी में जो लिपिड है वो क्या हो जाएंगे, डिक्रीज होना स्टार्ट करेगा। बात समझ में आ रही है? तो ये सारा हमारे पास किसके बारे में बातें थी, हाई लिपिड्स के बारे में। तो एक चीज तुम लोगों को समझ में आ गई होगी कि हमारा इसमें पार्ट, तो ये पांच पार्ट पढ़ने थे तो बहुत छोटे थे, लेकिन समझने वाली चीजें ज्यादा थी। क्लियर है? अब इसमें तुमको करना क्या है, माइंड Nurture ऐप पे जाना है, ठीक है। जिन लोगों ने बाय कर लिया अच्छी बात है, जिन लोगों ने बाय नहीं किया और प्रैक्टिस करना चाहते हैं बहुत सारी, जिनको लगता है कि नहीं हमें लेक्चर देख के काम हो जाएगा, ओके है। जो लोग चाहते नहीं बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करनी है वो लोग ऐप को बाय करेंगे। वहां पर आपको क्या क्या मिलने वाला है, लेक्चर नोट्स तो आप लोगों को जैसे मैंने प्रॉमिस किया था कि यूट्यूब पे भी मिलते रहेंगे और यहां तो मिलेंगे ही मिलेंगे। वन मार्क्स क्वेश्चन कैसे कैसे कौन कौन से यहाँ से इंपॉर्टेंट बनते हैं, two marks question, three marks, five marks question कौन से कौन से यहाँ बनेंगे, वो सारे क्वेश्चंस की एक पीडीएफ मिलने वाली तुमको, ठीक है। लाइव क्लास रहेगी जिसमें हम लोग बाकायदा मैं सामने आऊंगा और डाउट्स मैंने शेड्यूल डाला हुआ है, ठीक है, डाउट लिया जाएगा इसका। फिर इसके अंदर तुमको मिलेंगे ढेर सारे एमसीक्यू। ये पार्ट तुमको ऐप में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? d.Pharm में एमसीक्यू, एमसीक्यू यहां पे तुम्हारे पास एमसीक्यू साथ साथ में क्या आते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स। ये दो चीजों की प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करनी है ताकि बीस नंबर वहां से मिल जाए। और एग्जिट एग्जाम पर बेस्ड तो देखो क्वेश्चन आने आने हैं, वो पूरा पूरा एमसीक्यू होने वाला है, कौन? एग्जिट एग्जाम। तो उसकी तैयारी के लिए ऐप में जाएंगे तो वहां तुमको हर लेक्चर से ढेर सारे एमसीक्यू प्रैक्टिस करने को मिलेंगे, ठीक है। और दूसरा फायदा है इसका रूटीन टेस्ट, है ना। पूरे साल टेस्ट में रहोगे तो जैसे d.Pharm second year करके निकलोगे तुरंत के तुरंत जो पहला एग्जिट एग्जाम होगा उसी को क्रैक करके निकल जाओगे, तुरंत अपना रजिस्ट्रेशन करा पाओगे, ठीक है। अब लेक्चर नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बता दूं मैं, जिन लोग पहली बार मेरा लेक्चर देख रहे हैं, मेरे हर एक लेक्चर में नोट्स प्रोवाइड करा रखे हैं डिस्क्रिप्शन में, वहां पे जाओगे तो लिंक मिल जाएगा। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है हर लेक्चर के, ठीक है। अब उसके बाद भी कोई दिक्कत है फॉर एनी क्वेरी, चाहे ऐप को लेकर के हो, नोट्स को लेकर के हो, मुझे कॉल करें, ये मेरा नंबर है, ठीक है ना। और सबसे जरूरी बात, रिवीजन पक्का करना है। रिवीजन नहीं करोगे तो सब कुछ बेकार हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा हमेशा फोकस रहा है रिवीजन, रिवीजन वाला पार्ट तुम्हारा है, इसलिए मेहनत तुम्हारी ज्यादा है। क्लियर है बातें? तो रिवीजन करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.